हिजबुल्ला के मुख्या को मार कर अब इसराइली सेना लेबनान में घुश चुकी है हाला कि इसराइली सेना के प्रमुक हरजी हलेवी ने कहा कि ये एक सीमित आपरेशन होगा जो बॉर्डर एरिया से हिजबुल्ला को ब्लू लाइन से पीछे खदेडने के लिए किया जा रहा है ताकि इसराइली सेटलर्स को वापिस उनके घरों में बसाया जा सके लेकिन आइडियफ के लेबनान में पैर रखते ही इरान समर्थित प्रतिरोध की धूरी जिसे एकसेस ओफ रेजिस्टेंस के नाम से भी जाना जाता है पूरी तरह से तिल मिला गई है एक तरफ हिजबुल्ला ने ताबर तोड रॉकेटों की बरसात कर दी है वहीं दूसरी तरफ यमन का हूती अब हत्ते से उखड़ चुका है होदेदा एरपोर्ट पर इसराइली एर स्ट्राइक का शायद उसके उपर कोई फरक नहीं पड़ा क्योंकि जिस दिन उसके उपर ये हमला हुआ उसके थोड़ी ही देर बाद उसने अमेरिका की नाग कहे जाने वाले MQ-9 Reaper ड्रोन को साधा प्रांथ के उपर मार गिराया आपको यहाँ यह भी बता दे कि अमेरिका का ग्यारवा ड्रोन है जिसे हूती लड़ाकों ने मार गिराया है और अब हूती ने ये दावा किया है कि यमन की एरो स्पेस यूनिट ने गाजा पट्टी में तेल अविव शासंद के चल रहे अत्याचारों और पूरे लेबनान में उसके हमलों के प्रतिशोध में इसराइल के कबजे वाले इलाकों में रणनितिक शेत्र के खिलाफ दो ऑपरेशन्स को अंजाम दिया गया है दरसल हूती के अनुसार यमन के शशस्त्र बलो ने घरेलू और लंबी दूरी के याफा कामीकेज ड्रोन का उप्योग करके तटिये शहर टेल अविव के पास एक महतवपून लक्ष पर हमला किया इसके साथ ही उन्होंने चार घरेलू स्तर पर विक्सिद समद फोर लड़ाकू ड्रोन्स के साथ कबजे वाले इलाके के सबसे दक्षनी हिस्से में इलट बंदरगा पर मिलिटरी एरिया पर भी हमला किया फूती प्रवक्ता ब्रिगेडिया जनरल याया सारी ने बयान जारी कर कहा कि किये गए दोनों आपरेशन्स सफल रहे हैं इलाले इला इलाले अरभा के लिलाप इलाध लड़ मिलिटरी इलाग के सекс प्रावर बंदर्फ आर राले इलाम्सियर्त उन्यान्ism 자 guVINलिए इलाले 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 ऋिलाले इलाले आर्माल तो吉 qui एछता सक्षर मे इलाले कि आरमड़ा अेरात इलाय इलाले इलाले ठता है आपको बता दे कि हूती ने नितनियाहू को मारने की कोशिश की थी दरसल हूती ने इसराइल के बैंगुरोन एरपोर्ट पर फिलिस्तीन टू बेलेस्टिक मिसाइल दागी थी और ये मिसाइल ऐसे वक्त पर फायर की गई थी जब नितनियाहू अमेरिका से यूएन को संबोधित करके वापस लोटे थे वहीं इस हमले को लेकर हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल यायसारी ने कहा था कि हूती के लड़ाकों ने बैलेस्टिक मिसाइल फिलिस्तीन टू से ये हमला किया था इस हमले से एक दिन पहले 28 सितंबर को हूती ने तैल अविव पर इसी मिसाइल और एशकेलोन में एक प्रमुक्सेन ने टार्गेट पर याफाड ड्रोन से हमला किया था आपको बताने की हूती को जंग लड़ने का एक अच्छा खास आनुभाव है क्योंकि हूतीयों ने सौदी अरब और अन्ने राज्यों द्वारा समर्थित सरकार के खिलाफ यमन में एक लंबा युध लड़ा है और वो उसमें सफल भी हुए है इस प्रकार उनके पास उन्नत हत्यार वाले देशों के खिलाफ लड़ने का एक अच्छा खास आनुभाव है पिछले एक साल के दौरान हूती ने बिना किसी खौफ के लाल सागर में ता बड़तोड हमले किये उसने माने जिक जहाजों और अमेरिकी नौसेना के साथ साथ य और देखा जाए तो हूती की ताकत में लगातार बड़ोहत्री ही हो रही है जिसकी वज़ा से इस बात में कोई दोराय नहीं कि इसराइल के लिए हूतियों पे पार पापाना इतना आसान नहीं होगा झाल झाल झाल